कि ना तो भारत का कोई भविश्य है ना भारत का कोई वर्तमान है अगर उसमें डॉक्टर अम्बेद कर नहीं है साथियों अगर पिछले सतर असी साल यह यह कहें के 1932 से अब तक के समय को अगर हम देखें तो भाई नाकपाल जो बात कह रहे थे जो दर्द बता रहे थे कि 1932 के बाद से 1932 क्यों क्योंकि एक बड़ा माइन स्टोन है 1932 का पूना पैक्ट वाला कॉमनल अवार्ड वाला गांधी के साथ बाबा सहाब के विवाद और जगड़े का एक बड़ा मुद्दा है और उसके बाद से भारत की तस्वीर बदलती है बाबा सहाब और महान होते जाते हैं लेकिन ये बात भी उतनी ही सही है के 1932 से पहले बाबा सहाब का बहुत संग्यान यहां की मनुवादी विवस्था ने नहीं लिया था लेकिन जब लंदन बाबा सहाब जाते हैं राउंडेविल कॉन्फरेंस में से पहले तो उस समय पे जब पूरी दुनिया को इस विवस्था की गंदगी से रूबे रूब कराते हैं जो जाती वाद है जो चुआ चूथ है जो अन्याय अत्याचा रपमान की परंपरा है जब पूरी दुनिया को और वहां के जिम्मेदार साथियों को भारत के भी जिम्मेदार साथियों को जब जाती विवस्था की घंदगी से रूबे रूब कराते हैं तो पूरी दुनिया के अंदर एक अलग तरह की बात जाती है कि यह क्या हो रहा है देश के अंदर क्या हो रहा है उस समय पे उसायद 12 नौम है 30 नौम और 1931 की बात है जब 29 अगास 1932 भाई सुन लीजिया जब बाबा सहाब अपनी बात महां पे रखते हैं उस समय पे उस सभा के अंदर सयाजी स्याजी राव गायकवारन भी थे हैं सैजी राफ गायकवार है वह व्यक्ति थे जो बाबासाहब को कोलंबिया भेजते हैं उनकी महराणी भी उनके साथ थी शांको..! श्याजी राव गायकवार जब Pontevati पहुच्छते हैं तो अपने Gushchus में पहुच्छ उस समय पे मैटम से कहते हैं कि मैने ड Cock्र Ambedkar को को डौंबिया युनिवस्चिर भेजा था، आज डक्र Aamiadkar की बात को सुनके क्योंकि एलिजाबेद भी थी वहाँ पे रेमजे मैं टोनल्ड भी थे सारे लोग थे पूरी दुनिया का मेडिया भी वहाँ पे था वो कहते हैं कि आज मुझे बहुत सुकून मिला कि मैंने एक पात्र व्यक्ती को एक योग्य व्यक्ती को फैलोशिप दिया और इसने मुझे पूरा यकीन है कि जो फैलोशिप आज तक मैंने दिये थे उनमें ये व्यक्ती सबसे योग्य सामिल होगा इन्होंने अपनी उस पात्रता को सिद्ध भोसित कर दिया तो उसके बाद से आप पूरे जगड़े को जानते हैं क्या हुआ अगली कॉंफरेंस में और गांधी के साथ जगड़ा हुआ और फिर कॉम्नलवाट भोसित होने से पहली जब बाबा साहब लंदन से वापस आते हैं तो बाबा साहब को विभिन स्थानों पर जातिवादी मान सिकता कि लोग खास दोर पे कॉंग्रिस के लोग बाबा साहब को कारी जंडे दिखाते हैं उन पूरे देश के अंदर मीडिया ने बाबा साहब को बहुत दुस्परचारित किया उनकी बहुत ज़्यादा चरित्र हत्या करने का प्रयास किया और उसके बाद से माहुल बन नहीं पाया कभी बीच में आके थोड़ा सा जब समिधान लिखा जा रहा था उस समय पे जरूर थोड़ा सा एक मन मुटाओ कम सा नजर आता है लेकिन साह सतेंजी इस बात को बोल रहे थे मैं याद दिला दू कि 1946 में क्योंकि अंग्रेजों को अफरा तफरी थी अंग्रेज भाग रहे थे देज से भाग रहे थे 1943 में अंग्रेजों ने बाबा साहब से ये वादा किया था कि वो 20 साल के अंदर यहां की जो अजूतों की समस्या है उसका पर्मनेट करेंगे उसका कुछ न कुछ सुलना की सेटलमेंट करेंगे लेकिन सेकन्ड वार होते होते उसके खत्म होते होते अंग्रे dictators को यहांसे भागने की जल्दी थी इसलिए बाबा साहब का वो लगबाग साथ छोड रहे थे 1946 का समय महत्वपूर है कुछ साथी जरूर जानते होंगे कि उस समय पे बाबा साहब बहुत निरास और हथास हो गई थे क्यों? क्योंकि कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि नया सम्विधान बनने वाला है उस सम्विधान में हमारा क्या इस्थान होने वाला है क्या हजारों साल से जो हमारे उपर रन्याय अत्याचार करने वाले लोग है उनको दुबारा से इस देश का सासक बना दिया जाएगा हमारी क्या इस्थिती होने वाली है तो let me remind you in that crisis बाबा साहम made an statement कि अंगरेज ये ना सोचे के हम उनकी दया पे निरभर है अंगरेज ये ना सोचे के हम उनकी दया पे निरभर हैं हम उनको बता दें के हम बहुत अच्छे से बं का इस्तमाल कर सकते हैं और हम बहुत अच्छे से इस्तमाल कर सकते हैं उस्कानंगो vergynaza लोगों को दिली के अंदर कानपूर के अंदर पुने के अंदर नागपूर के अंदर बो्थ जवंदस्त आंदोलन हुए शाइद कि कम जानकारिक जो लोगों को कम से कम 16 17 लोग हमारी उस समय मारे गए समविधान सभाय में अपना इस्थान सुनिश्चित करने के लिए कि हमारा इस्थान क्या होगा पूरे देश के अंदर बाबा साहब ने आंदुलन चलाया अंग्रेज को खिलाब भी पूरा आंदुलनों ने चलाये कर नहीं उसी समय पे जो एक इन फेमस स्टेटमेंट पटेल के बारे में कहा जाता है कि म इन फेमेंस्टल पर्स नाइटी थे वहां पर आंदुलन कर रहे थे और योगे तो थे ही उसी समय पे बाबा साहब लंदन जाते हैं 1946 में लंदन जाते हैं लंदन जाके रेमजे मैकडॉनाइल्ड से मिलते हैं लॉड एकली से मिलते हैं लॉड एकली उस समय पर प्रदान मंत्री थे चर्चिर से मिलते हैं एलिजाबेट से मिलते हैं और बहुत सारे दूसरे लोगों से मिलते हैं और उनको ये बात बताते हैं कि बही जिस तरीके से आप भाग रहे हैं वहाँ पे आज भारत के अंदर 7-8 करोड जो खास दूर पे अंकचेबल्स और टाइबल्स है उनका भविस्य क्या होगा उस समय पे ये सारे के सारे लोग उनको एंशोर कराते हैं कि आप चिंता ना करें हम इतनी आसानी से अंकचेबल्स और आप जिन कंसरंस को लेके बात कर रहे हैं उनको अनटेंड़ी नहीं छोड़ेंगार ये मैं कोई हवा में बात नहीं कर रहा हूँ ये तो हम जानते हैं कि 46 में बाबा साहब चुनके किस परस्तिती में बंगाल से आये थे जैसोर खुलना से आये थे और किस तरीके से सरारत पून तरीके से उन जगहा को पाकिस्तान के अंदर दे दिया गया था जबकि वहां पे कम से कम 42 बावन परसंट लोग सेडूल कास थे सिर्फ सेडूल कास 52 परसंट लोग लेकिन बाबा साहब की सीट वहां पे चली गई इस लिए उस सिस्टम के दबाव को और मैं कहूंगा कि बहुत थक अंग्रेजों के दबाव की वज़े से जैकर और दूसरे साथी जिन्होंने भी अपने जगह छोड़ी हम उनका सुक्र गुजार हैं लेकिन ये कोई इतना आसान चीज नहीं थी कि उन्होंने बहुत खुस हो के दे दिया हो वह बाबा साहब की विद्वता उनका संगर्ष उनका बलीदान और परिस्तित्यों की वज़े से था कि चीजे वहां तक पहुची वह एक समय था जिसमें हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा सिस्टम ठीक चल रहा था लेकिन वह जादा दिन नहीं चला आप जानते कि 1951 तक आते ही भारत में पहले बाबा साहब ऐसे व्यक्ति होते हैं जो विचार के आधार पर जो एक विचार के आधार पर जो एक अपनी विचार धारा को मस्बूती से लागू करने के आधार पर भारत के मंत्री पद से कानून मंत्री के पद से त्याग पत्र देते हिंदु को कोराम पूरे देश के अंदर मचा था किस तरह का कोराम वहां पे जवालाल नहरू भी अपनी बाद से पीछे मुण गए थे आप जानते हैं के संविधात्वा कैबिनेट के अंदर सामुहिक जिम्मेदारी होती है अगर कैबिनेट ने कोई बिल अप्रूव कर दिया है कि इसको लोग सभा में या राचे सभा में पेस करना है तो पूरी की पूरी कैबिनेट का वो बिल होता है वो लौ मिनिस्टर का बिल नहीं होता है वो प्राइम मिनिस्टर का बिल नहीं होता है सामुहिक जिम्मेदारी का ह हमारे यहां पर सिद्धान्त है लेकिन ताजुब की बात है कि बाकी के लोग जो की कानून जो की कैबिनेट के सदस्य थे उनको उस तरह का एहसास नहीं हुआ उनके मन में इस तरह की पीड़ा नहीं थी उन्होंने त्याकपत्र नहीं दिया जब जब जवाला लहरू के सामने या राजेदिर प्रशाद अड़ गई या इंडिया गेट पे बहुत सारे तथाकति धरम के ठेकेदारों ने शायद बाबा साहब का मतलब भारत में पहला फु ताक तक चाहे वो कांगरिशिय्या सुारवादलों चाहे वो बेजेपी टाइप आरसस्ट पा रियक्षनरी लोग हो दक्ष्णपंति लोग हो चाहेम टथा गतितध क्रांतीकारि मानश् powdow किसी ने भी बाबा सहब का pan Да को यह वांगar झान्ट है विवध्वनसक बता रहा था कोई उन्हें डिवीजनिस्ट बता又不 अर्गुंएं थे लेकिन यहां का वांग पक्षन यहां का चैन यहां का कंधिय Girillet left और BJP टाइब लोग जो हैं इन्हों ने कभी भी बाबा साहब का सम्मान नहीं किया लेकिन 1980 के बाद और ये महत्वपून है 1980 के बाद कुछ अलग तरह की लहर चले कुछ अलग तरह की बाद बनी और 90 तक आते आते जो लोग कभी बाबा साहब के विरोध में उनके अलग-अलग तरहे से उनके खिलाब दुस्परचार करते थे उन्हें जातीवादी बताते थे उन्हें पूजीवादी बताते थे उन्हें विभेतकारी बताते थे वो सारे लोग अब बावा साहब के बारे भी कुछ अलग लग तरे की बात कर रहे हैं और यहां ते किसी थी आ गई कि 90 तक आते आते उनको भारत रत्नका से नमाज दिया जाता है पूरे देश के अंदर पूनम जी बता रही थी कि अब तो पूरा देश उनको ग्रेटिस्ट इंडियन कह रहा है आज कोई ऐसा राइट लेफ्ट सेंटर नहीं है देश के अंदर ऐसा कोई गाउं नहीं है देश के अंदर ऐसा कोई सहर नहीं है देश के अंदर ऐसा कोई ओडिटोरियम नहीं है जहां पे बाबा सहाव को स्विकार ना किया जा रहा हो उनकी जहनती को उनके विचारों को स्विकार ना किया जा रहा हो important बात या है कि ये नभभा के दसक में अच्षी के दसक में हुआ क्यों लोग उनको सु्विकार करने लगे मैं ये कहूँगा कि जो हमारा दूसरा हिस्सा है संविधान उस संविधान ने कमाल किया उस संविधान ने मैं कहूँगा चमतकार किया उस सम्विधान ने ऐसी व्यवस्था बनाई कि जो व्यक्ति जिनको बहुत सारी चीजे हैं जिनको हम बता सकते हैं नकारात्मक तरीके से लेकिन कुल मिलाके ये है कि सम्विधान के दुआरा लोगों के अंदर वो ताकत आई उन्होंने सिक्षा प्राप्त की उन्होंने नोगरियां प्राप्त की उन्होंने बुजिशन्स प्राप्त की और उन में से ही कुछ लोगों के अंदर सिर्फ चंद लोगों के अंदर बाबा सहाब का जो अपमान था वो सिर्फ बाबा सहाब का अपमान नहीं था इसलिए उनमें से ही कुछ लोगों ने असी के दसक में भारत में ऐसी गर्मी पैदा की कि जो बाबा सहाब के जो चार पुत्र पुत्रियां बलिदान हुए, कुर्बान हुए जो दिबाफूले के जो उन्होंने कहा कि नहीं मुझे परिवार ही आगे नहीं बढ़ाना है को इस आंदोलन में फपाया इस आंदोलन में कुर्बान किया अपन vibrations कुर्बान कर दिया उस आंदोलन की मज़ेशे संविधान ने लोगों को पढ़ने का अदिकार दिया सम्विधान ने लोगों को अच्छे व्यवसाय का अधिकार दिया नोगरियों का अधिकार दिया और असी के दसक में मैं कहता हूँ कि एक डिरना एक पहल हुई मान्यवर काजी राम साहब ने पढ़े लिखे लोगों को इखटा करके उनके अंदर पे बैक टू सोसाइटी की भावना को पैदा किया और उन्होंने इतनी गर्मी पैदा की उन्होंने इतनी गर्मी पैदा की कि वो मनुवादी लोग, वो जातिवादी लोग, वो ब्रामिनवादी लोग जो बाबा साहब का नाम लेने से भी डरते थे बाबा सहाब के नाम से भी जिने गंद आती थी, अब बाबा सहाब के नाम का तिलक अपने माते में लगा के, अपने आपको गोरान्वित महसूस करने लगे, इसको कहते हैं लाइकी, इसको कहते हैं लाइकी किस तरीके से बाबा सहाब ने अगर मेरे लिए अपने चार बच्च अगर बाबा सहाब भी हमारी तरह समझदार होते तो क्या होता है अगर बाबा सहाब भी इतने समझदार होते कि सबसे पहले बच्चों के अपने बच्चों के अपने अपनी दुनिया कहते हैं नहीं कि मेरा परिवार मेरी दुनिया अगर बाबा सहाब भी अपनी दुनिया को सजाते बाबा सहाब भी सिर्फ अपने बच्चों के लिए पढ़ने का, उनके दवाईयों का, उनकी ऊचछ सिख्शा का, उनकी नोकरियों का, उनके लिए आलीशान, घर बनाने का सिर्फ सपना देखते जिर्फ कारियों करते अगर बाबा साहब भी मेरी ही तरह सिर्फ समझदार होते मैं आपको तो नहीं कहूँगा अपने आपको कहूँगा कि बाबा साहब भी अगर मेरी तरह ही समझदार होते और सारी अपनी एनरजी अपने परिवार के ही लिए लगा देते तो क्या होता लेकिन बाबा सहाब हम जैसे समझदार नहीं थे बाबा सहाब हम जैसे समझदार नहीं थे इसलिए उन्होंने जो दुख छेले जो संघर्स किया जो बलिदान किया आज थोड़ा सा सबूल मिलता है कि ठीक है बाबा सहाब को अपने चार बच्चों का बलिदान करना पड़ा, महरमाई का बलिदान करना पड़ा लेकिन आज पूरे देश के अंदर, पूरे दुनिया के अंदर मैं कह सकता हूँ कि कम से कम 40 करोड बाबा सहाब के बच्चे हैं जो उनके नाम को आगे लेके जा रहे हैं और ये दिन दूर नहीं है ये दिन दूर नहीं है जब भारत में ही कम से कम 100 करोड लोग बाबा साहब के विचार को आगे बढ़ाएगे जब 40 करोड ने थाम लिया है तो 20-60 करोड भी आगे बढ़ेंगे जो एकता की बात बाबा साब करते हैं कि सेडल का सेडल टाइपस, OBC जो भाई जिते अंदर भी बात कर रहे थे कि भाई हमारा आदिवासी समू यहां पर क्यो नहीं है हमारा बैकवर्ड क्लास इस क्यो नहीं है मैं कम हुआ कि हमारे मानुटी क्लास के साथ भी यहां पर क्यों नहीं है कम है जिस दिन ये चिराग थोड़ा थोड़ा और रोशनी देने लगेगा उस दिन सब लोगों को रास्ता दिखाई देगा और चीजें आगे बढ़ेंगी सो कोई चीज जाया नहीं जाती है ये हमारी लाइकी पे डिपेंड करता है अगर मानेवर काशी राम साहब जैसे लाइक व्यक्ति और फिर अपने आंदुलन के द्वारा वो हजारों लागों लोगों के अंदर अपने पूरवजों के अपने पूरवजों के संगर्स की जोती जला सकते हैं उनको रास्ता दिखा सकते हैं तो फिर आज परस्तितिया सात्यों बहुत चिंता जनक नहीं है ये बात सही है ये बात सही है कि पूरे देश के अंदर इस समय पे हथासा और निरासा का दोर या हथासा और निरासा का प्रचार है लेकिन क्या आपका मन इस बात को मानता है क्या आपका मन इस बात को यकीन करता है कि नहीं हम सबसे खराब दोर में है साथ यो थोड़ा सा रणनीतिक होना पड़ेगा हम जब जिक्र करते हैं तो हम ये बता कि कई बार बहुत अपने आपको अजीब सा सुख लेते हैं इस बात में कि कभी ऐसा दोर था कि आपके पीछे जाड़ू बांधा गया था और आगे मटकी लगाई गई थी बहुत से बुजुर्ख साथी भी बैठे हैं क्या कोई व्यक्ति बता सकता है किसी गाउं में किसी के बाप दादा के पीछे जाड़ू बांधा गया हो और आगे मटकी लगाई गई हो क्या कोई बता सकता है मेरा सवाल है शायद नहीं किसी को पता नहीं है किसी को पता नहीं है ये जवाब दिया जाता है किसी व्यक्ति ने लिखा पेशवाओ के बारे में जब उनका सासन था महराश्टा के अंदर किसी ने कहा कि सात्यों समस्याओं पर अगर आप ध्यान देते हैं समस्याओं को पकड़ते हैं तो समस्याओं आते हैं सकारात अगर 818 ये वही समय जभ आप ये झारू वाली कहानी सुनाते हैं जिसकी कोई सचाई नहीं है पूरे देश के अंदर कोई बता दे अगर इस बात किसो चुए अगर उधारन मिलता है तो एक जन्वरी 1818 का उधारन मिलता है वो उधारन मिलता है जब आपके 500 लोग उनके 28,000 लोगों को दूल चका देते हैं इस उधारन को आगे क्योंदे हैं जिस उधारन से आपका सीना चोड़ा हो जा Ulis कि एक बैठे हुएं जितने मकान में आप रहते हैं मतना भी जितनी अच्छा आप खाह रहे हैं जितने अलिसाद गारियों में आप चल रहे हैं इध्यास में कभी ऐसा हुआ है नहीं हुआ आप सर्वोतमिस्तिती में है लेकिन क्या है बस यकीन ही नहीं होता राहु प्रागपाल जी जिस बात को कह रहे थे हमें अपनी चमता पे हमें अपनी ताकत पे हमें अपने होसले पे यकीन ही नहीं है अरे उसके अंदर क्या ताकत है उसके अंदर क्या ताकत है वो तो अपने तथाकतित ग्रंतों में लिखके गया है कि जिस दिन मैं उसके सामने खड़ा हो जाता हूँ उसकी आदी ताकत मेरे अंदर आ जाती है उसने लिखा है ये, जिस दिन मैं अपने आपको उसके सामने बोल देता हूँ, कि हाँ मैं ये हूँ, कापने लगता है वो, कापने लगता है, किसी ने खूब कहा है, कितने आएं कितने चले गए, कितने आएं कितने चले गए, कितने कुर्सी पे चड़े होंगे, आप खड़े आप खड़े तो हो सकते हैं आपने दिखाया है जो सतर साल से बाबा सहाब के खिलाब जो दुस्प्रचार था उस दुस्प्रचार को आपने ध्वस्त किया या नहीं किया पूरी तरीके से किया अपनी लाइक इसे किया सिर्फ एक जो थीन परचण्ट को आगे बढ़ाने की बात कर रहें उसके लिए अपना समय दे रहें उसके लिए अपनी उर्चा दे रहें उसके लिए अपनी रन्साद्रों को शेर गर रहे हैं